एक बार की बात है, रोहन नाम का एक छोटा लड़का था। रोहन हमेशा बहुत स्वार्थी था और कभी भी अपने खिलौने या व्यवहार दूसरों के साथ साझा नहीं करना चाहता था। उसने हमेशा केवल अपने बारे में सोचा और दूसरों की भावनाओं की कभी परवाह नहीं की। एक दिन रोहन पार्क में खेल रहा था जब उसने एक छोटी बच्ची को रोते देखा क्योंकि उसका पसंदीदा खिलौना खो गया था। रोहन को उसके लिए बुरा लगा और उसने उसे खोजने में उसकी मदद करने का फैसला किया। जब वे एक साथ खिलौने की तलाश कर रहे थे, रोहन को एहसास हुआ कि दूसरों की मदद करना और उन्हें खुश करना कितना अच्छा लगता है। खिलौना मिलने के बाद छोटी लड़की ने रोहन को धन्यवाद दिया और उसे एक बड़ी सी मुस्कान दी। रोहन ने अपने दिल में एक गर्माहट महसूस की और उसी दिन से वह एक दयालु और देखभाल करने वाला व्यक्ति बन गया। उसने सीखा कि दूसरों को बांटने और उनकी देखभाल करने से सच्ची खुशी मिलती है। कहानी का नैतिक यह है कि दूसरों के प्रति निस्वार्थ और सहानुभूतिपूर्ण होने से सच्ची तृप्ति और आनंद मिलता है।